नमस्कार दोस्तों, सो जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं, क्योंकि आज जो हम लोग करने वाले हैं वो है टोटली मिसलिनियस क्वेश्चंस, ठीक है। आज जो हम लोग क्या करेंगे, मिसलिनियस क्वेश्चंस करेंगे। और दो चीज़ आप, आपको समझ में आएगा। पहला कि किस टाइप के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं मिसलिनियस में, हर एक क्वेश्चंस को वन लाइनर के फॉर्म में लिख लेना है, ठीक है। जल्दी से मैं शेयर कर देता हूं, जल्दी से आप लोग जुड़ जाइए एक बार, ठीक है। चलो ग्रुप में मैंने शेयर कर दिया, ठीक है। ओके, सो तब तक लोग जुड़ रहे हैं, ठीक है। तो मैं इसको, जो आज का आपका practice set है, याद रखिएगा, आज का जो आपका practice set होगा वो होगा आपका practice set नंबर 32। कितने नंबर का practice set? <clears throat> तो 32 नंबर का practice set होगा। सब एक एक लाइन आज आपको लिखना है, क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस हैं वो आपके मिसलिनियस के क्वेश्चन है, ठीक है। आशा करता हूं कि आज आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट भी करोगे और मैक्सिमम क्वेश्चंस आज आप सही भी करोगे, ठीक है। चलो, so good evening to everyone. तो ये रहा आपका, जब तक सब लोग जुड़ जाते एक से दो मिनट हम लोग रुकेंगे, ठीक है, उसके बाद हम लोग स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। और एक बात, जो कुछ लोग, आ, मतलब जितने लोग भी हमसे पेड ग्रुप में जुड़े थे, ठीक है, ऐसे मैंने इस चीज़ का मैं कभी बता नहीं रहा हूँ अभी, ठीक है, पर जितने लोग भी कल से, ठीक है, दो तीन दिन में जितने भी जुड़े हैं मैथ्स रीजनिंग वाले ग्रुप में, आ, आज मैं रात तक उनको ऐड कर दूंगा, ठीक है। और आज से सात बजे याद रखिएगा, सात बजे आज से आपका मैथ्स रीजनिंग का practice set होगा। आज से आप एग्जैक्टली समझ पाओगे कि एग्जाम में क्वेश्चंस कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, कि मैथ्स एंड रीजनिंग का भी आज से, आज का सात बजे याद रखिएगा, आज आपका practice set होगा। चलो, तो आपके लिए मैं पहला क्वेश्चन एक लगा देता हूं, जब तक सब लोग आते हैं आप तक, तब जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए। जल्दी से आप इसका आंसर दोगे तब तक लोग जुड़ रहे हैं और मैं इसको और शेयर कर लेता हूं, ठीक है, एक बार और थोड़ा सा सपोर्ट करो, आप लोग भी शेयर कर दीजिए, ठीक है।
तो देखिए पहला क्या होगा, पहला ऑप्शन है आपका हेमेटोमीटर, दूसरा आपका स्पेक्ट्रोमीटर, और तीसरा आपका कैलोरीमीटर और फोर्थ है आपका एक्सोनोमीटर, ठीक है। तो बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। आज आपके सामने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो आपको सबको सही करना है। जितने लोग भी जुड़ गए आप जल्दी से आप लोग लाइक कर दीजिए, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलो, तो पहला जो क्वेश्चन है आपका, देखो इसका आप लोग जल्दी से आंसर दीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन ऑफ द डे है आपके लिए कि the growth of bacteria is measured by, ठीक है। तो ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया जो होता है वो क्या से मेजर किया जाता है, आप जल्दी से बताइए। ये आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, ठीक है। और जो आज का जो आपका ये practice set है, ये है आपका practice set नंबर कितना, 32 नंबर का practice set है। आज हम लोग मिसिलिनियस क्वेश्चंस करने वाले हैं, ठीक है। चलो दो चीज आपको आज समझना है। पहला आप क्या करोगे, क्वेश्चंस का पैटर्न देखोगे। ये 2019 के जितने भी एग्जाम हुए उससे मैंने क्वेश्चंस उठाए हैं, ठीक है। क्वेश्चंस का पैटर्न देखोगे तो इससे आप ये समझ में आएगा कि मिसिलिनियस में पढ़ना क्या है, ठीक है। दूसरा, हर एक लाइन को आप लिखते हुए चलोगे, जो भी क्वेश्चन है वन लाइनर में नोटबुक आपने बना लिया होगा, जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है। चलो तो आज आपका 7 बजे Daroga mains के लिए, Bssc mains के लिए या bpsc के लिए आपका मैथ्स एंड रीजनिंग का practice set होगा। क्वेश्चंस टुटपुजिया क्वेश्चंस नहीं होंगे, ठीक है, डायरेक्टली फ्रॉम द पेपर होंगे। और बेस्ट सोल्यूशन मैं आपको समझाऊंगा कि एग्जैक्टली एग्जाम में मैथ्स का कैसे अटेम्प्ट करना है, ठीक है। जरूर जुड़िएगा आज 7 बजे, और भाई बंधु जितने भी है सबको लेके आना है, ठीक है। आपका डिमांड था और मैंने देखा कि क्या पढ़ रहे हो आप लोग और क्या क्या पढ़ रहे हो, तो वो सब ए टू जेड चीज मैं आज आपको समझाऊंगा, ठीक है। बाकी एक इंफॉर्मेशन जो मैं हमेशा बताता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है, अगर अनअकैडमी से अभी तक नहीं जुड़े तो जरूर जुड़ जाइए। देखो एसएससी सीपीओ सबको भरना है, हर दिन ये मैं बात बताता हूँ, 2 स्टार वहां भी आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो अगर आपको किसी भी तरीके से लग रहा है कि किसी भी सब्जेक्ट में आप चूक रहे हो, ठीक है, किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप चूक रहे हो तो मेक श्योर आप एसएससी का सब्सक्रिप्शन जरूर लें, ठीक है। आप बस R O Y Roy S U J I T, ठीक है, सुजीत लिख लेना प्रोमो कोड में, जो भी लोगे, ठीक है, 3 महीना 1 महीना सब में आपको, आप देख रहे हो, आप देख लो ना 6000 में, मतलब इसमें भी 10% आपको 5400 में पूरा का पूरा आपका एसएससी कंप्लीट, दैट मीन्स वो भी टॉप एडुकेटर, आप सबको पता होगा, अनअकैडमी के बारे में आप बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो जरूर एक बार आप अगर एसएससी के एग्जाम दे रहे हो तो जरूर यहाँ से सब्सक्रिप्शन ले, ठीक है। चलो तो ये पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे। चलो देखो, dash dance perform by Buddhist to ward off evil spirit in a dance form of Himachal Pradesh, ठीक है। तो बेसिकली एग्जैक्टली हिमाचल में नहीं, और भी जहां जहां बुद्धिस्ट है या वहां ये यूज होता है, जैसे कि आपका अरुणाचल प्रदेश का तवांग हो गया, ठीक है, कुछ पार्ट ऑफ आपका सिक्किम में भी इवन ये यूज होता है, ठीक है। तो ये एक ऐसा डांस है जिससे क्या होता है कि जो बुरी आत्मा होता है, माना जाता है कि उसको वो भगाते हैं, ठीक है। तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा, और मुझे इस तरीके से लिखोगे वन का सी, और नोटबुक खोल लोगे, लिखोगे आज। मुझे पता है मैक्सिमम लोग आज क्वेश्चन आप आंसर नहीं दे पाओगे, ठीक है। देखो पहला क्वेश्चन गलत आ गया, सतीश कुमार जी आपका आंसर गलत है। इसका जो सही है, ठीक है, उसका जो सही आंसर है ये है आपका छम, ठीक है। ये बेसिकली बुद्धिस्ट द्वारा किया जाता है, लामा लोग के द्वारा, ठीक है। अब देखो ये जो धम धम बोल रहे हो ना सब लोग, ये धम जो है बेसिकली याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये, ये है फोक डांस, कहाँ का, तो हरियाणा का। तो दो चीज आपको यहां से याद रखना है, पहला आपको याद रखना है छम, बेसिकली ये यूज होता है बाय बुद्धिस्ट, ठीक है, जो बुद्धिस्ट के जो मोना मोंक होते हैं ना, मोंक मतलब लामा, ठीक है, अब बहुत लोग सही दे रहे हो, ठीक है। चलो तो ये हो जाएगा, इसका ए हो जाएगा छम, और धम भी याद रखिएगा, ठीक है। चलो, who was the first female director general of police in Puducherry? एक एक क्वेश्चन, ये लेटेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है, बुक से छापा हुआ नहीं, जो एग्जाम में आता है उस तरीके के क्वेश्चंस में करवा रहा हूं, ठीक है। अनुसी, अनु, अरुण कुमार बोल रहे हैं कि मेरा सही हुआ, बहुत ही अच्छा, जिनका सही हुआ, ठीक है। अब देखो, who was the first female director general of a police in Puducherry, ठीक है, अश्विनी टोंगे, कंचन चौधरी, किरण बेदी और सुंदरी नंदन। प्लीज गलत मत कीजिएगा, जल्दी से बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। देखो तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, अगर पूछा जाए कि पुडुचेरी का पहली महिला पुलिस महानिदेशक कौन थी, ठीक है, सब देखो कितना इजी आपसे गलती करा, मुझे पता था आप सब लोग इसका किरण बेदी दोगे। इसका सही आंसर है सुंदरी नंदन, ठीक है। आज मैंने थोड़ा सा ऑफ टॉपिक ले लिया, ठीक है, यही चीज है, देखो आप लोग का पढ़ने का स्टाइल, थोड़ा ऑफ टॉपिक ले लिया, ठीक है, मतलब कन्वेंशनल से थोड़ा मैं हटके क्वेश्चंस करवाने लग गया, आप लोग गलती करना शुरू कर दिए, ठीक है। टू का जो होगा ये हो जाएगा आपका सुंदरी नंदन, ठीक है। अरुणेश कुमार बहुत ही बढ़िया, टू का डी वो बोल रहे हैं, सुंदरी नंदन। संजना जी ऑलवेज आपका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सुंदरी नंदन, ठीक है, याद रखिएगा। और एक लोग एक बार ही आंसर दोगे, ओवर स्मार्ट नहीं बनना यहाँ, ठीक है। अब देखो, prevention of a historical article is done in a science, ठीक है, किसी भी हिस्टोरिकल आर्टिकल को, ठीक है, यानी ऐतिहासिक चीजों को जो, जो उसके स्टडी किया जाता है, ठीक है, तो उसको क्या बोला जाता है। तो preservation of a historical article is done in a science of, थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आप, ठीक है, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, जल्दी से बताओ। Preservation of historical article is done in a science of, तो ये हो जाएगा आइसोनोग्राफी, ठीक है, न्यूमिस्टिक, म्यूसियोलॉजी और एपिग्राफी, ठीक है। तो देखो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, जो जो हिस्टोरिकल, थोड़ा सा अगर आप यहाँ सोचोगे, ठीक है, दिमाग लगाओगे तो आपको समझ में आएगा कि हिस्टोरिकल आर्टिकल हम लोग कहाँ रखते हैं, वो म्यूजियम में रखते हैं, तो म्यूजियम से आपका निकलेगा म्यूजियोलॉजी। तो पहला क्वेश्चन तो ठीक है आपका यहाँ से ये बंद। अब देखो दूसरा क्वेश्चन, आइसोनोग्राफी क्या होता है, तो याद रखिएगा अगर आपको पूछे कि स्टडी ऑफ इमेज, इमेज के स्टडी को क्या बोलते हैं, तो आप क्या बोलोगे, आइसोनोग्राफी। न्यूमोस्टिक, न्यूमोस्टिक क्या होता है, बहुत बार ये पूछा गया न्यूमोस्टिक, याद रखना बहुत बार, ठीक है। तो ये क्या होता है, जल्दी से आप कमेंट करो, मैं कमेंट में देख रहा हूँ, ठीक है। देखो तो न्यूमोस्टिक क्या होता है, ये होता है आपका स्टडी ऑफ कॉइन्स, ठीक है, स्टडी ऑफ कॉइन्स, मेडल्स, या मेडल को आप कलेक्ट करोगे, वो सब जो होता है आपके अंदर आता है न्यूमोस्टिक। इपिग्राफी आप सबको पता होगा, जो भी अक्षर अच्छे अच्छे लिखे जाते हैं, स्टडी ऑफ स्क्रिप्चर जो लिखा गया है उसके स्टडी को ये बोलता है। तो इसका जो आंसर था ये था म्यूसियोलॉजी, सब याद करना है, ठीक है, ठीक है। तो क्या याद रखना है, म्यूसियोलॉजी, समझ में आया। चलो आगे चलते हैं हम लोग। तो preservation of historical article is done. और एक चीज, एक भी मैंने उल्टा पुल्टा कमेंट देखा मैं ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है। दो लोग ही देखेंगे पर अच्छे लोग देखेंगे, ठीक है। ओवर स्मार्ट लोगों की यहाँ जरूरत नहीं है मुझे, ठीक है, ओवर स्मार्ट जरूरत नहीं है। प्रिजर्वेशन ऑफ, तो ये चार चीज आपको यहाँ से याद रखना है। मैंने एक दो को ब्लॉक भी कर दिया, वो कभी मेरे चैनल पे आ भी नहीं पाएंगे, <laughs> ठीक है। चलो, dash is the founder of Facebook. अब यहाँ से दो चार क्वेश्चंस बनते हैं जो आपको पूछा जाएगा, ठीक है। अर्चना सिंह जी बहुत ही बढ़िया। चलो, dash is the founder of Facebook, सबको पता है मार्क जुकरबर्ग। अब यहाँ अब क्वेश्चंस क्या पूछेगा, ये तो खैर पूछ लिया गया क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन आया हुआ है 2019। अब यहाँ से पूछेगा पहला क्वेश्चन कि फेसबुक कब फॉर्म हुआ, ठीक है। हम सब स्कूल में थे, 2004 में फेसबुक फॉर्म हुआ, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहाँ जितने भी है, ये जो जिम वेल्स है, अगर आप अनअकैडमी फॉलो नहीं करते तो प्लीज़ आप फॉलो करो, क्योंकि जिम वेल्स जो है अभी आए हुए हैं तो और अनअकैडमी जो ऐप है उस पर इन्होंने अपना लेक्चर भी दिया है। टॉप टॉप आदमी जो मतलब एंटरप्रेन्योर है वो अभी अनअकैडमी पे आके अपना लेक्चर दे रहे हैं, ठीक है। तो जिमी वेल्स याद रखना, विकीपीडिया का नाम सबने सुना होगा, ठीक है। तो अगर पूछे कि विकीपीडिया का फाउंडर कौन है तो याद रखना जिम वेल्स, और इसके साथ एक और नाम याद रखोगे, क्या याद रखोगे, लैरी। जो नहीं लिख रहे हो तो गलत गलती कर रहे हो, ठीक है। मेक श्योर राइट लिखो इसको, ठीक है। बहुत ही बढ़िया यार, 2004 2004 2004, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। तो याद रखना विकीपीडिया का अगर फाउंडर कौन है तो Jimmy Wales and Larry Sanger. अब देखो यहां कंफ्यूज करेगा आपको लैरी पेज, ठीक है, लैरी पेज जो ये गूगल के हैं, ठीक है, और सर्जियो वेरिन। ये जो लेरी पेज है ये गूगल के हैं और आपके जो ये लेरी लेंगर है ये किसके हैं, तो विकीपीडिया के, तो याद रखोगे, ठीक है। जल्दी से दो क्वेश्चन और कर लेते हैं इसमें। विकीपीडिया का फॉर्म अगर मैं यही चीज पूछ दूं तो ठीक है, तो याद रखिएगा विकीपीडिया जस्ट इससे तीन साल पहले मतलब 2001 में विकीपीडिया है। किसने फॉर्म किया, जल्दी मेरे साथ बोलो, लेरी लेंगर, जिमी वेल्स, ठीक है। और फेसबुक 2004 मार्क जुकरबर्ग। एक यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है गूगल, याद रखिएगा 1998 में ये फॉर्म हुआ था, ठीक है, गूगल, ठीक है, सर्जियो वेरिन और आपका लैरी पेज। इतना चीज आपको यहां से याद रखना है, ठीक है। चलो, Dash is the group of folk dance of a Sikkim perform in honour of Mount Kanchenjunga, the guardian deity of the Sikkim. देखो आ, इसमें एक और लिख लो, ठीक है, फट फट, ठीक है। देखो तो एक क्या है कि सिक्किम का एक समूह लोक नृत्य है जिसे सिक्किम के लोग संरक्षक आराध्य माउंट, देखो एक क्वेश्चन बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आए हुए, ठीक है, शायद आपने इससे बहुत सारे क्वेश्चन नहीं भी देखे होंगे। माउंट कंचनजंगा के सम्मान, जो माउंट कंचनजंगा आपको पता है सिक्किम में है, तो उसके सम्मान में ही किया जाता है, ठीक है, ये फोक डांस। तो उस फोक डांस का नाम क्या है यहाँ पूछा जा रहा है, ठीक है, जल्दी से बताइए। तो चोमालोक, ठीक है, तेंदुंग लो रूम फाट या चू फाट या फटफट, ठीक है, तो इसका क्या है जल्दी से बताइए। चलो इसको मैं आगे आपको कराता हूँ, आप लोग याद करके मुझे बताना, या आप इसको कमेंट करोगे, मैं आप पे छोड़ता हूँ, ठीक है, कल मैं इसका आंसर आपके लिए बताऊंगा, ठीक है। क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए। चलो नेम द फर्स्ट, ठीक है, name the first ever female prime minister in the world, ठीक है। अब ये सुपर इंपॉर्टेंट, सौ बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है, सौ बार से ज्यादा ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। नेम दी, ठीक है, यहां क्या पूछा जा रहा है आपको कि name the first ever female prime minister in the world, Indira Gandhi, Sirimavo Bandaranaike, ठीक है, Golda Meir and Elizabeth Dominati, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा आंसर जल्दी से बताइए क्या हो जाएगा। तो याद रखना श्रीलंका का, ठीक है, महिला, तो श्रीलंका का जो महिला थी ये वो भी फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर थी, तो क्या हो जाएगा श्री मावो भंडार नायक, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका सिक्स का बी, इसका सबका सही होना चाहिए, ठीक है, ये बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ। इंदिरा गांधी कौन दे रहा है, वैशाली कुमारी जी आप गलत दे दिए, ठीक है, आपसे तो उम्मीद नहीं थी, ठीक है, याद रखिएगा ये बहुत बार रिपीट हुआ है तो इसमें गलत नहीं करना था। नेक्स्ट चलते हैं, Who was the first ever female secretary general of SAARC? SAARC आपको पता होगा, फुल फॉर्म याद कर लो, South Asian Association of Regional Corporation. जल्दी से मुझे इसका पहले इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं, ठीक है। तो who was the first ever female secretary general of SAARC, तो ये क्या है, एंटोनियो गुटेरेस, आपको सबको पता है ये प्रेजेंटली यूनाइटेड नेशन के क्या है, जनरल सेक्रेटरी है, तो ये तो हो नहीं सकते, इतना तो आपको पता है। अब ये तीन में हो सकता है कि आप कंफ्यूज करोगे, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, तो इसका जो सही है फातिमा, ठीक है, विद्यान साइद, ठीक है, ये पहली ओमेन थी जो बने थी क्या, सेक्रेटरी ऑफ सार्क। अब दो क्वेश्चन या दो तीन क्वेश्चन जल्दी से बताओ, सार्क का फॉर्मेशन कब हुआ था? मैंने आपको ट्रिक से ये सब याद करवाया, ट्रिक वाला कोर्स जरूर जाके देखें। सार्क, सार्क पीछे पड़ गया तो क्या हो जाएगा, पीछे पड़ गया पचासी, तो 1985, ठीक है, 1985 सार्क। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है जल्दी से बताओ, तो काठमांडू में है, ठीक है। और अभी इसका जनरल सेक्रेटरी कौन है, ठीक है, तो याद रखिएगा इजीला, एजिला याद रखना, एजिला पूरा नाम लिख दूं वीराकोम, ठीक है, एजिला वारकोम याद रखिएगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका, इस क्वेश्चन का आंसर है फातिमा ध्यान जो कि पहली थी, ठीक है, याद रखना। आगे चलते हैं। आज जितने भी क्वेश्चन है नहीं, इसको स्टैटिक जी में, जीके में मिसलिनियस क्वेश्चंस बोलते हैं। आप सिर्फ क्वेश्चंस मत करो, आप ये भी देखो कि इससे और क्या क्वेश्चंस फ्यूचर में आ सकते हैं, ठीक है, उस वो चीज के लिए भी इंपॉर्टेंट है। देखो तो dash is the traditional musical instrument of the Limbu community, ठीक है, ऑफ सिक्किम। कौन सा है जल्दी से बताइए। डैश इज द एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, एक चलिए ढोलक के तरीके से ही होता है, ठीक है, देखने में। तो dash is the traditional musical instrument of Limbu community of Sikkim. तो क्या है आपका छाया, ब्रुंग, जेरमसेली, नोमिता अंचुतक है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा इसका, ये हो जाएगा आपका छाया ब्रुंग। याद रखना ये सब क्वेश्चन आप भूल जाओगे, लिख लो वन लाइनर में, ठीक है। Agronomy is the practice of raising, ठीक है, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए। Agronomy is the practice of raising क्या को बोलते हैं, plant and animal, crops plant, agriculture, fruits. आप मैक्सिमम लोग इसमें आप लोग कंफ्यूज हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा इसका आंसर जल्दी से बताइए। आप लोग एट का आंसर क्या दे रहे हो, सब लोग बी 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 दे रहे हो, ठीक है, कितने लोग ने सही दिया है, ठीक है, इसका आंसर ए होगा, ठीक है। चलो एग्रोनॉमी देखो, तो एग्रोनॉमी जो होता है basically it related to crop, ठीक है, क्रॉप प्लांट को, ठीक है, अगर क्रॉप प्लांट रिलेटेड प्रैक्टिस किया जाए उस पर, ठीक है, चलो सही दे रहे हो, चलो तो इसका आ जाएगा agronomy is the practice of crop plant, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। Which of the following is the fast working prototype of internet, ठीक है, फर्स्ट, अब याद रखना फर्स्ट प्रोटोटाइप का बात कर रहा है, अगेन फर्स्ट प्रोटोटाइप, बहुत ही बढ़िया, राहुल आर्या बोल रहे हैं क्रॉप प्लांट, बहुत ही बढ़िया है, नाइन का आंसर। देखो तो जो first working prototype of internet था ये 2019 के सब क्वेश्चन है, ठीक है, मिसिलिनियस वाला, तो ये था आपका अर्पानेट, ठीक है, अर्पानेट था। अभी अर्पानेट क्या है तो मैं जल्दी से इसका फुल फॉर्म बता देता हूँ, advance research project agency network, advance, ठीक है, रिसर्च प्रोजेक्ट एजेंसी नेटवर्क, तो इसका आंसर हो जाएगा ये, ठीक है। मुझे कोई बताएगा एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? एच टी टी पी ये भी कंप्यूटर से रिलेटेड है। उसके बाद I P, ये दो का मुझे जल्दी से फुल फॉर्म बताओ, प्लस रोम का भी फुल फॉर्म बताओ, ठीक है, क्या होता है जल्दी जल्दी आप कमेंट करो।
बहुत ही बढ़िया रंजीत प्रकाश जी ने आंसर दिया है इसका, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अर्पनेट, अर्पनेट, बहुत ही बढ़िया, सब लोग अर्पनेट दे रहे हो। चलो देखो, which of the following ministry implemented the mid day meal, जो मिड डे मील दिया जाता है ना ताकि बच्चे ज़्यादा स्कूल में आए, ठीक है। तो ये जो मिड डे मील जो है, ठीक है, ये कौन से मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया? तो जल्दी से बताओ, ministry of social justice, ministry of home affairs, ministry of human resource and development या मिनिस्ट्री ऑफ सोशल अफेयर। तो इसका आपको याद रखना, इसका जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? बहुत ही बढ़िया, कविता सिंह जी बोल रहे हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, एग्जैक्टली इसी तरीके से पढ़ना है आपको। देखो तो इसका क्या हो जाएगा, आपको याद रखना कि which of the following ministry implemented the mid day meal, याद रखना एचआरडी मिनिस्टर करता है। आप जल्दी से मुझे ये भी कमेंट कर दो कि हमारा एचआरडी मिनिस्टर कौन है, जल्दी से कमेंट करो। नेक्स्ट यहाँ से जो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मिड डे मील आखिर स्टार्ट कब हुआ, तो ये बहुत पहले स्टार्ट हो गया था, 1995 में ही ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो इतना चीज़ आपको याद रखना है, पहला mid day meal HRD minister करते हैं, ठीक है। रमेश पोखरियाल जी हमारे अभी एचआरडी मिनिस्टर है, कब से ये स्टार्ट हुआ, तो 1995 से ये स्टार्ट हुआ, ठीक है। अरे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी नहीं होता है <laughs> चलो इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है, मैं कंप्यूटर के लैंग्वेज में बात करता हूँ, आईपी मतलब होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल, याद कर लो आएगा एग्जाम में, ठीक है, इंटरनेट प्रोटोकॉल। और एचटीटीपी बहुत लोग ने सही दिया है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। In which year the term gross happiness index, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ठीक है। आपको पता है कि जो भूटान जो है मतलब काफी, अ, हैप्पीनेस इंडेक्स में हमेशा काफी ऊपर रहता है, ठीक है। एक और लिख लो इसका 1970, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि in which year was the term gross happiness index coined by the fourth king of Bhutan Jigme Singye Wangchuck, 1982, 1964, 1989 या 1970। अब जल्दी से कमेंट करो। तो याद रखना इसका जो जिग्मी जी, जिग्मी मतलब कौन, अभी पता है वहां राजा का ये चलता है, ठीक है। तो फोर्थ किंग थे, उन्होंने ये टर्म दिया था ग्रॉस हैप्पीनेस इंडेक्स। बेसिकली मैं जल्दी से बताऊं क्या था। देखो उनके मतलब देश में, ठीक है, कितने लोग मतलब खुश हैं किस लेवल पे, बेसिकली उन्होंने इस लिए ये चीज निकाला। तो ये कब आया था, तो 1970 में आया था, ठीक है। चलो अब देखो, the colourful art name Nandan block print which use is graceful yet aligned arrangement of the motif of fabric is practice in Tarapur. इतना नहीं है, सिंपल सा आपको इतना याद रखना है कि कलरफुल एक आर्ट होता है जिसका नाम है, लिख लेना इसको, नंदन ब्लॉक प्रिंट, ठीक है। बेसिकली ये कहाँ यूज होता है, एक यूज कहाँ होता है, तो एक तारापुर विलेज है। अब ये विलेज तारापुर जो विलेज है जहां नंदन ब्लॉक प्रिंट यूज होता है वो कौन से स्टेट में, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा या महाराष्ट्र, ठीक है। तो याद रखना इसका सही आंसर है। ये सब लेटेस्ट क्वेश्चन है, ठीक है। कुछ क्वेश्चंस मैंने एसएससी से उठाए, कुछ क्वेश्चन बीपीएससी, कुछ यूपीपीएससी, सब क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं, ठीक है।
बहुत ही बढ़िया, युक्ति प्रिया जी बोल रहे हैं हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत 144 रैंक में, आखिर हम क्यों इतने दुखी हैं? कोई कमेंट करके बताएगा। चलो देखो, तो ये हो जाएगा आपका, क्या हो जाएगा इसका, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका मध्य प्रदेश, ठीक है। सब लोग तारापुर देख के महाराष्ट्र मार दिए, बस वही तो करवा रहे हैं। और ये देखो 2019 का क्वेश्चन है, एसएससी सीजीएल में सब लोग यही करके आए होंगे, ठीक है। तारापुर, तारापुर पावर प्लांट है ना, तो सोचे होंगे कि वहाँ है। ये तारापुर ये विलेज है, ठीक है, और ये जो है मध्य प्रदेश में। और बेसिकली याद रखना, कल ही मैंने क्वेश्चन आपको करवाया था कि सबसे ज़्यादा एसटी अकॉर्डिंग टू 2011 सेंसस कौन सा था, भील जाति, और यही भील जाति ये चीज करती है, ठीक है। तो इतना आप याद रखोगे। प्रिया कुमारी जी ने सही दिया, बहुत ही बढ़िया। शिवानी सिंह ने मध्य प्रदेश, बहुत ही बढ़िया। चलो आगे चलते हैं। नेम द इंडियन स्पेस, बहुत ही सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप ध्यान से समझना। Name the Indian Space Research Organisation chairman, ठीक है, वो चेयरमैन भी रह चुके हैं, पद्मा विभूषण अवॉर्डी, जिनको पद्मा विभूषण भी दिया गया है, who created and unleashed a historical moment when Mars orbit, ठीक है, become the first Indian spacecraft to enter Martian orbit, ठीक है। चलो सिंपली ये पूछा जा रहा है कि जो हमारा जो मार्स, ठीक है, जो मोम, आप लोग याद होगा, ठीक है, जो मार्स तक जो स्पेसक्राफ्ट पहुंचा था, तो तब इसरो के चेयरमैन कौन थे, बेसिकली ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखो, तो ये जो है आपका सुंदर पिचाई, के राधाकृष्णन, फली निर्मन या नंदिन नीलंगन, ठीक है। तो क्या होगा इसका, जल्दी से बोलिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा के राधाकृष्णन, ठीक है। चलो अब देखो, which Indian receive the Nobel peace prize, इसको मैंने बहुत बार करवाया इस टाइप के क्वेश्चन, ठीक है। हर एक क्वेश्चन जो मैं करवा रहा हूँ कहीं ना कहीं मैंने टच किया है, ठीक है। और आज जो क्वेश्चन है ये आपको नॉट ओनली आपको लिखना है, बस ये भी देखना है कि हाँ किस टाइप के क्वेश्चन आपको मिसलिनियस से मिलते हैं। एग्जाम में एक भी क्वेश्चन आपको नया नहीं दिखेगा, चाहे वो इन्वायरमेंट से हो, चाहे वो इकोलॉजी से हो, चाहे वो मिसलिनियस से हो, विविध से हो, हर एक टाइप का क्वेश्चन मैं आपको यहाँ करवा रहा हूँ, ठीक है। चलो आप एक बार लाइक का बटन भी होता है, ठीक है, जो आपको दिख रहा होगा तो उसको दबा दीजिए, ठीक है। Just make sure you crush that button. अब देखो, which Indian receive the, which Indian receive the Nobel peace prize after the Mother Teresa, ठीक है, कि कौन इंडियन था आफ्टर दी मदर टेरेसा उनको नोबेल पीस मिला था, ठीक है। आपको ये यहाँ कमेंट करना है। तो आपको पता है कि सबसे पहला जो उन्नीस सौ जो तेरह था जिसमें लिटरेचर में, ठीक है, किसको मिला था, रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला था, ठीक है। उसके बाद यहाँ बात किया जा रहा है कि which Indian receive the Nobel peace prize after, after क्या हुआ, Which Indian receive the Nobel Peace Prize after Mother Teresa, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो मदर टेरेसा को जो मिला था, ठीक है, उसके बाद जो 2014 में, ठीक है, कैलाश सत्यार्थी को मिला है और इन्होंने जो शेयर किया था अपना, ठीक है, अवार्ड जो शेयर किया था किसके साथ किया था, मलाला यूसुफ के साथ, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब मुझे ये बताओ कोई, ठीक है, कि मदर टेरेसा को कौन कब मिला था? बहुत ही बढ़िया, सतीश कुमार जी ने लिख दिया है 1979, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, 1979 में मदर टेरेसा को मिला था, ठीक है। उसके बाद 2014 में जाके फिर से पीस में मिला है कैलाश सत्यार्थी को, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है, 1979 में उनको मिला था। चलो, who is the author of the book Rajatarangini? बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, आई डोंट, मतलब I don't even single person से मैं इसमें गलती नहीं चाहता हूं, ठीक है, मेक श्योर गलत नहीं करना है। देखो तो who is the author of the book Rajatarangini, ठीक है, तो रजत रंगिनी जल्दी से बताइए। तो रजत रंगिनी कौन सा है आपको पता है, इसमें हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के बारे में बताया गया है, ठीक, किसके, हिस्ट्री ऑफ कश्मीर के बारे में बताया गया है और ये किसने लिखा है, ठीक है, तो ये लिखा है आपका कल्हण ने। बाणभट्टा जल्दी से बताओ कौन सा कौन सा, 10 बार मैं बता चुका हूं, कादम्बरी, ठीक है, और हर्ष चरित्र, ये दो बुक आपको हमेशा याद रखना है इससे, ठीक है। कल्हण का आपको याद रखना है Rajatarangini, Kalidas, I don't think I need to mention here, Kumar Sambhavam, Raghuvamsham, बहुत सारे इनका बुक है जो आपको टंग पे होना चाहिए। सोमदेव याद रखना, कथा सरिता, कथा सरिता, ठीक है। देखो एग्जाम में क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, हर चीज में आपको करवा दिया हूं। आज आपका मैथ्स का, मैथ्स एंड रीजनिंग, ठीक है, बहुत मतलब क्या बोलूं, मतलब बहुत चैनल मैंने देखा कि Daroga mains जहां लिख देता है आप लोग कूद जाते हो, ठीक है, देख के Daroga mains मतलब वहीं से आएगा। जैसे आज मैं दिखाऊंगा उनके ही पेपर सॉल्व करके, ठीक है, बहुत सारे कि आप ओरेली पेपर को कैसे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलो सबको लेके आना है, अगर नहीं अच्छा परफॉर्मेंस रहा, आप लोग सब लोग नहीं जुड़ोगे तो मैं फिर बंद कर दूंगा, ठीक है। तो 7 बजे आज आपका मैथ्स रीजनिंग का होगा, ठीक है। देखो तो इसका जो सही आंसर होगा ये हो जाएगा आपका Somdev. The Beaufort scale is use to measure, ठीक है, आपको मैंने दो चीज पढ़ाया था, एक Beaufort as well as anemometer. मैंने दोनों में बताया था कि जो परफेक्टली मेजर जो होता है एनीमोमीटर से, और ये होता है अप्रोक्सीमेटली बाय बाय एब्जॉर्बेशन जो अगर किया जाए स्पीड ऑफ द विंड का, तो वो किया जाता है ब्यूफोर्ट वेलोसिटी, ठीक है, मतलब विंड वेलोसिटी के किया जाता है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, पुष्कर जी बोल रहे हैं कि अहमद अली को इथोपिया के पीएम को पीस प्राइज मिला, बहुत ही बढ़िया। चलो 18, who was the first female chief justice of state high court. अब यहां गलत मत करना, क्वेश्चंस क्या पढ़ रहा है बताया जा रहा है, पहले पढ़ना है उसको, ठीक है, सिंपली मतलब एक्साइटेड होकर आंसर नहीं दे देना है। क्या पूछा रहा है देखो, who was the first female chief justice of state high court in India.
देखो तो क्या है इसका, सैयद ताहिर, लीला सेठ, रूमा पाल और फतीमा बीबी। इसमें दो नाम आपको बहुत सिमिलर लग रहा होगा, इसमें आप कंफ्यूज करोगे, एक है लीला सेठ, एक है आपका फतीमा बीबी। देखो तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा लीला सेठ, और ये कहाँ की बनी थी, तो दिल्ली की बनी थी, ठीक है। So if they will ask you about like the first female chief justice of state high court, ठीक है, स्टेट हाई कोर्ट तो कौन सा था, दिल्ली का था, और कौन बनी थी, तो लीला सेठ। और फातिमा बीबी से आपको क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहाँ पूछा जाएगा आपको क्या कि फर्स्ट, ठीक है, फीमेल जज to be part of Supreme Court. अगर पूछा जाए कि फर्स्ट, चलो सब लोग गलत नहीं किए, सबसे बेहतरीन मुझे ये देख के लग रहा है कि सब लोग 18 का डी गलत कर दिए, मुझे पता था, फिर कुछ लोग सही कर रहे हो, कुछ लोग गलत कर रहे हो, ठीक है। अरे इसमें कंफ्यूज, आज लिख लो वन में, वन लाइन में, लीला सेठ, ठीक है, ये रिलेटेड थी आपका चीफ जस्टिस ऑफ स्टेट यानी स्टेट हाई कोर्ट का, ठीक है। और फतीमा बीबी जी तो पहली कोई वोमेन जो आपकी सुप्रीम कोर्ट में जज बनी थी, ठीक है, फर्स्ट फीमेल जज to be part of Supreme Court, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ये। थोड़े थोड़े से के लिए देखो आप कंफ्यूज कर जा रहे हो, ठीक है, एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन पे आप कंफ्यूज करोगे। मिथुन, बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, एसएससी में भी और डिफरेंट एग्जाम्स में, कि mithun a cattle breed is found in Tamil Nadu, Arunachal Pradesh, Kerala और महाराष्ट्र। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, जल्दी। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका अरुणाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। Move to the next question, easy questions में उसको मैं ये नहीं करूंगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, Veer Kunwar Singh Jayanti is celebrated dash, ठीक है। इसका एक ऑप्शन आई थिंक इसको <laughs> सबको ही पता होगा, बट एग्जाम में आया था। Veer Kunwar Singh Jayanti is celebrated in dash in order to recognise the achievement of a Kunwar Singh during the Indian rebellion. पता है कि 1857 में सबने सब जगह से लड़ा था, उसमें कुंवर सिंह का जगदीशपुर से उन्होंने, और माना जाता है कि सबसे ज़्यादा जो मतलब, मतलब जीत थी 1857 में, उसमें सबसे ज़्यादा मतलब एक जो प्रभाव डाला गया था वो आपका कुंवर सिंह के द्वारा डाला गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 20 का जो हो जाएगा ये हो जाएगा बिहार। इसमें कुछ जो बिहार से बाहर है उनके लिए प्रॉब्लम हो सकता है, बाकी किसी के लिए प्रॉब्लम नहीं होगा, मुझे पता है, ठीक है। द फेस्टिवल ऑफ, अब ये क्वेश्चन समझ लेना, ठीक है, क्या पूछा जा रहा है, ये दो वर्ड याद करके रखोगे। The festival of Marabads and Badgayas celebrated in dash, ठीक है, directly confront social evils and critics their prevent through the profession. मैं इसको हिंदी में पढ़ देता हूँ, ठीक है, ये बस दो वर्ड याद कर लेना, ठीक है। माराबाड्स एंड बदगायास, ठीक है, त्योहारों को सामाजिक रूप से बुराइयों को सम, ठीक है, समान किया और पुतलों को, मतलब जो इविल्स होते हैं ना उसको पुतलों को जला के बेसिकली ये कल्चर है। तो बेसिकली ये कहाँ मनाया जाता है, ठीक है, इसको एक बार और लिख लो, इसमें एक और ऑप्शन था जयपुर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि पुतले को जलाया जाता है, ठीक है, ताकि सोशल एविल को हटाया जा सके। तो बेसिकली ये कहाँ होता है, ठीक है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका नागपुर, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रभात राठौर बोल रहे हैं मेरा गांव है, बहुत ही बढ़िया, आप भी उनके तरह वीर होंगे तब तो, ठीक है। चलो काला भवन, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है again. Kala Bhavan founded in 1919 is noted institution of education and research in visual arts, it, it is located in, तो ये कहाँ लोकेटेड है बेसिकली ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये जो बनाया गया था, तो आपको पहला क्वेश्चन यही पूछ लेगा कि किनके द्वारा बनाया गया था, तो ये थे गुरुजी, मतलब रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा ये बनाया गया था, इसलिए ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। और रविंद्रनाथ ने बनाया तो कहाँ बनाया होगा, definitely it will be in West Bengal, ठीक है। Like more than 80% are watching but still, uh, like, like का रेशियो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मैथ्स तो पढ़ते हो ना, only 34 likes, just makes your crush date button, मतलब हिंदी में भी बोलता हूँ इंग्लिश में भी बोलता हूँ, ठीक है। और वो जो लाइक का बटन होता है उसको दबा दीजिए, ठीक है सब लोग। चलो, और मैथ्स का जो 7 बजे वाला होगा सब लोग को आना है, ठीक है। 2-4 के रिक्वेस्ट से मैं कंटिन्यू नहीं करूंगा। और इस तरीके से आप मैथ्स आप समझ में आएगा कि आखिर मैथ्स है क्या, किस तरीके से चीज़ों को करना चाहिए, ठीक है। तो मैं आज वो आपको करवाऊंगा। पोशाक मेला डिस्प्ले लोकल आर्टिस्ट, ठीक है, ये पोसा मेला आपने पढ़ा होगा, सबको पता है, ठीक है। Posa Mela display the local artist displaying the folk dance, music, food and culture, ये बेसिकली कहाँ होता है। और इस टाइप के क्वेश्चंस कोई नहीं कराएगा क्योंकि एक एक क्वेश्चन मैंने एलिमिनेट करके स्पेशली मैंने इस सेशन के लिए बनाया था, ठीक है, ताकि मिसलिनियस के क्वेश्चंस का आपको आइडिया हो जाए, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा, ठीक है, तो याद रखिएगा। और हर दिन 5 बजे आ जाना है, ठीक है, लेट आके क्या करोगे, ठीक है, जितना पढ़ लोगे इतना फायदा। देखो तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, पोसा मेला जो होता है ये होता है आपका वेस्ट बंगाल में, शांति निकेतन वाला जो सिटी है उस एरिया में, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट जो हो जाएगा आपका dash in the Himachal Pradesh, ठीक है, dash in the Himachal Pradesh is famous tourist attraction, ठीक है। इसका सही आंसर मुझे बताइए, इसका सही आंसर क्या होगा। और थोड़ा नॉइज आएगा क्योंकि कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो उसको इग्नोर करें, ठीक है। ऐसे माइक काफ़ी हाई फाई माइक है तो कम ही आएगा, ठीक है। तो dash in the Himachal Pradesh, अब देखो जल्दी से बताओ, मुझे ये भी बताओगे, बहुत बार पढ़ा है। सबसे पहले बताओ एजाइल पासेस का है, चांगलांग पासेस का है, मिंतक पासेस का है और रोहतांग पासेस क्या है। देखो तो हिमाचल का बात क्या है आपको पता है, ये कहाँ है आपका रोहतांग पासेस, इसका सही आंसर होगा। देखो एजाइल कहाँ है तो जम्मू एंड कश्मीर, चांगलांग का है तो ये है आपका लद्दाख में, ठीक है। मिंटक का है तो ये याद रखना जो आपका काराकोरम रेंज है, ठीक है, काराकोरम रेंज, ठीक है, ये बेसिकली पासेस किसके बीच में है तो पाकिस्तान एंड चाइना के बीच में, ठीक है, याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में बता रहा हूं यहाँ, ठीक है। तो ये जो मिंतक है किसका, काराकोरम रेंज में, और आपका पाकिस्तान और चाइना के बीच में ये चीज है, ठीक है।
अब देखो, the branch of biology which deals with the extinct organism is called, ठीक है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ समझ में आ जाएगा। एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म मतलब क्या, थोड़ा सा मैं हिंट भी दे देता हूँ, जो पेड़ पौधा जो भी लिविंग थिंग था वो क्या हो गया, मर गया। अब क्या है कि उसके बारे में स्टडी किया जा रहा है तो उसको क्या बोलते हैं, प्लेनोलॉजी, फाइलोलॉजी, पेलेंटोबोटनी क्या बोलते हैं, तो इसका सही आंसर होगा ये होगा आपका, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, ये होगा पेलेंटोलॉजी, ठीक है। चलो, dash was the first and the only Muslim woman to ever sit on the throne of Delhi. किसकी बेटी थी ये, जल्दी से बताओ। इल्तुतमिश, ठीक है, इल्तुतमिश कौन था, कुतुबुद्दीन का स्लेब। कुतुबुद्दीन किसका स्लेब था, चलो उतना नहीं जाना, ठीक है। देखो तो ये जो थी इसका जो सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका रजिया बेगम, ठीक है। ये किसकी बेटी थी, तो इल्तुतमिश। इल्तुतमिश से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, आपको याद रखिएगा। कुतुब मीनार का जो फाउंडेशन स्टार्टिंग किसने करवाया था, तो इल्तुतमिश ने ही करवाया था, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन है, अभी इतना कर दें, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका रजिया बेगम, ठीक है। दी प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना लॉन्च्ड बाय, ठीक है, किसके द्वारा लॉन्च किया है, दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया, दूसरा ठीक है कब ये लॉन्च किया गया, ठीक है, तीसरा कौन से स्टेट में पहला बार ये लॉन्च किया गया, तो किसके द्वारा किया, तो मोदी, ठीक है, कहाँ हुआ, ठीक है, तो गुजरात से स्टार्ट हुआ ये, ठीक है, और कब हुआ, 2019 में ही हुआ। और ये क्या है, तो ये एक पेंशन स्कीम है, ठीक है। सो मेक श्योर कि एक एक पॉइंट अच्छा से अपने दिमाग में रख लेना है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, सब लोग बोलने कि इल्तुतमिश चालीसा बनाया था, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। Which of the following is not a vocal form of Hindustani classical music? बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन। आपको यहाँ देखो, समझो कि पूछा कहाँ से जा रहा है। आपको एक पॉइंट आप यहाँ समझ में आए कि हाँ क्लासिकल से पूछा जाता है, इसको मैं एक बार पढ़ लूँ, ये सही तरीका होता है, ठीक है। चीज़ों को बुक्स से आपने क्वेश्चन देखा, डेफिनेटली आपको श्योर श्योर बुक्स है तो एनालाइज जरूर कीजिए, ठीक है, चीज़ों को। अब हर चीज़ मुख में खिलाने वाला बात नहीं है। Which of the following is not a vocal of form of Hindustani, आपको सबको पता होगा, धामर, तारन, ध्रुपद, सबको। ये जो है आपका बेसिकली नहीं। इसके साथ एक और होता है ख्याल या ख्याल, एग्जैक्टली प्रोनाउंसिएशन कैसे करते पता नहीं, बट ख्याल, ध्रुपद, तरना एंड धामार, ठीक है। हम बहुत जल्दी आंसर दे देते हैं, ठीक है, हम थोड़ा देरी से आंसर देंगे अब, ठीक है। तो ये 28वां क्वेश्चन था आपका। नेक्स्ट चलते हैं। The leading right of a Ram cult was saint poet. Ramcharitmanas किसने लिखा है? आई थिंक नींद में भी गलत नहीं करना है ये सब क्वेश्चंस, ठीक है। तो चैतन्य, बल्लभाचार्य, तुलसीदास और निम्बार्क, ठीक है, किसने किया था?
बहुत लोग गलती भी दे रहे हो, ठीक है, बहुत लोग सही भी दे रहे हो, कुछ नहीं। आज 30 क्वेश्चंस मैंने लिया था, ठीक है, क्योंकि इस हर दिन 50 होता है, पर आज ये थे थोड़ा मिसलिनियस क्वेश्चन, ठीक है, स्पेशली मैंने आपको काफ़ी टाइम लग गया इसको करने में, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका Tulsidas. On March 23 India observe day, ठीक है, कौन सा डे ऑब्जर्व करती है? आपको पता है इस दिन भगत सिंह का क्या हुआ था, ठीक है, काला दिवस। तो जो सही आंसर, आंसर हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा? विरोध दिवस, शहीद दिवस, प्रोटेस्ट डे और ट्रिब्यूट डे। तो इसका सही आंसर होगा आपका शहीद दिवस, ठीक है, याद रखिएगा इतना। अब क्वेश्चन ऑफ द डे के बढ़ते हैं, ठीक है, कि पहला क्वेश्चन मैंने आपको क्या दिया था। चलो तो इतने क्वेश्चन थे, ठीक है। So thank you so much for joining first of all. आज 7 बजे आपका, ठीक है, 7 बजे आपका आज मैथ्स का लाइव टेस्ट होगा, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम दे रहे हो, स्पेशली Daroga mains और Bssc mains, जुड़ना है हर किसी को, ठीक है। मैं देखूँगा आप लोग इतना चिल्लाते हो ना सर पढ़ाइए पढ़ाइए, ठीक है। अगर आप सबको शेयर भी करना है, ठीक है, उसको आपको बताओ कि हाँ ऐसा हो रहा है कुछ, तो जितना बताओगे उतने लोग ज़्यादा जुड़ेंगे। आज 10 बजे बोल रहा हूँ, 10 से 12 क्वेश्चन होंगे आपके 7 बजे, ठीक है। और एग्जैक्टली जिस एग्जाम में एग्जाम के क्वेश्चंस होंगे, मतलब सिंपली अगर आप वो क्वेश्चंस कर पा रहे हो मेरे दिए हुए टाइम में, मतलब आपका मैथ्स अच्छा है, आप अपना लिस्ट में अपना नाम लिख चुके हो। अगर नहीं कर पा रहे हो तो आपको मेहनत की जरूरत है, ठीक है। 7 बजे मिलते हैं, सब लोग को आना है, ठीक है। अगर नहीं आए तो मैं बंद कर दूंगा सिंपल, ठीक है। उतना टाइम लगाऊंगा कहीं और तो मतलब गर्दा फिर कुछ आ जाएगा मेरा, ठीक है। चलो, so thank you so much. और मैथ्स स्टार्ट करने का एक रीज़न ये भी है, बहुत लोग गलत पढ़ा रहे हैं। एक चीज़ याद रखना, मैंने एक चीज़ आपको बताया था क्रैक एग्जाम, ठीक है, एक चैनल का नाम मैंने बताया था करंट अफेयर्स के लिए। क्यों बताया मैंने? क्योंकि वो चीज़ अच्छा कर रहा है, वो अच्छा पढ़ा रहा है, पर बहुत लोग हैं जो गलत पढ़ा रहे हैं, तो definitely I am not going to leave that kind of person, ठीक है। So thank you so much, study well and study hard. बाकी चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद। और हाँ, चैनल का, अ, जो ग्रुप लिंक है वो नीचे दिया होगा, दोनों Telegram और व्हाट्सएप ज्वाइन कर लेना, ताकि आपको, अ, मतलब लाइव आने से पहले आपको पता चल जाए।